ललन प्रधान यादव जी ललन प्रधान।
हैं? लल्लन है, लल्लन यादव। लाभ नहीं मिल रहा, बोलिए।
भैया हमार लोगन तो जब से नहीं भा वोटा कोटा एको कुछ ना पाए है।
राशन नहीं मिलता आपको?
नहीं ना हमार लोग के रुपया पैसा मिले हमार लोग के घर दुआर गिर गए लिख लख के लई गए एको ना मिले। देखा ससुर के हमारे साँड़ मार दे आखिर गाय बछिया लील गाय हमार लोग एकदम परेशान है। हमार लोग की एक सुविधा कौनो ना सरकार कोर्स मिला बा भैया।
क्यों राशन कार्ड आपका नहीं बना है?
नहीं कौनो एक सामान ना मिला सबसे।
कहें आप राशन कार्ड बनवाएंगे तब ना बनेगा, वो प्रधान थोड़ी बना के दे देंगे।
अरे बना कुछ रहे हमार लोग के मिलबन करी चाहे हमार लोग बनवाई नहीं तब मिली।
कौन है आपके प्रधान जी? प्रधान का नाम क्या है आपके?
चाहे जवन प्रधान है भैया यह बात कहा।
नाम बताइए इस टाइम कौन है प्रधान आपके?
जाना हम ना बताई का ना बताई जब दुनिया ना जान प्रधान।
क्यों आप बताइए भाई साहब, कौन है प्रधान आपके गांव के?
ललन प्रधान यादव जी ललन प्रधान।
हैं? लल्लन है, लल्लन यादव।
घर दुआर बात चाहे तो
हम्म, कहाँ डर रहे हैं आप लोग प्रधान का नाम बताने में?
ऐसा कुछ नहीं कहाँ डर रहे हैं?
हैं? तो चाची तो नहीं बता रही, इनको पता नहीं आपके गांव प्रधान कौन है?
इनको डर लगता है।
क्यों नहीं? डर क्या लगेगा भाई? नाम बताने में क्या जाता है?
तो फिर
उनका।
बड़े हैं थोड़ा नाम नहीं लेते होंगे इसलिए।
प्रधान जो है उनका नाम बताइए। हैं? अरे भैया ये कौन सी बात हुई, आप मोदी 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 रोज करते हैं, वो किसी से छोटे हैं क्या? हैं?
अब यहाँ गांव में मतलब ग्रामीण समाज की बात है तो उस तरह से जैसे संस्कार होगा।
नहीं नहीं तो गांव, अरे भैया तो उससे क्या है, वो तो भाई अब विधानसभा अध्यक्ष है, उनका नाम नहीं लेंगे तो पता हमको कैसे चलेगा कि यहाँ के कौन है प्रधान जी।
बताएं तो उन्हें ये बताएं आपको ना।
एक आदमी को सांड ने मार दिया है, उसके विषय में क्या किया जाए? उसको हम लोग पकड़ के बांध रखे हैं, उसको कहाँ भेजा जाए कहाँ नहीं भेजा जाए, इसके लिए कोई रास्ता मिलना चाहिए कि नहीं?
हाँ ये सवाल कीजिए आप योगी जी से।
योगी जी से वो सरकार जिसकी है बात तो उसी के पास पहुंचाई जाएगी।
तो छो हाँ जी, ये सांड छोड़ा कौन है? योगी जी की देन है कि वो सांड छूटे हैं आज?
स- बिल्कुल वो योगी जी की देन है, नहीं तो कट जाते थे लोग, गाय रखते थे, बछवा बछिया जोतते थे, तो सारी कहानी तो योगी साहब ने सब ख़त्म कर दिया है। गौ कहते हैं गौशाला खुला है, ये खुला है, कहीं गौशाला में जाएगा कैसे? गाड़ी में लोड करके ले जाए तो रास्ते में पुलिस तंग करती है, इसको कहाँ छोड़ा जाए? इस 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 घटना से एक आदमी की जान चली गई है, इस इसलिए पकड़ के उसको बांधा गया है।
जी ये तो हमें पता ही है, दुखद घटना है भाई, ये सांड के कारण एक।
इसका कोई रास्ता, कोई भी सुनवाई नहीं हो रही है।
तो आपको कुछ लग रहा है कि कैसे इस परेशानी से निजात मिलेगी?
निजात ये मिलेगी कि ये काट पाट फिर चालू करावें। हाँ,
अगर इनको ले जाकर कहीं गौशाला में रखा जाए तो नहीं ठीक है?
तो गौशाला में
योगी जी कहते हैं ये माता हमारी, गौ माता हमारी है।
तो उनकी माता है तो सबकी माता माता है, तो माता के जान ली हैं। बताओ, लील गाय सारा फसल ऐसी की तैसी कर दे रही हैं। लील गाय लील गाय भी माता हो गई, सारी माताएं हैं तो मनुष्य कहाँ जाएंगे, आदमी लोग कहाँ जाएंगे बताइए, क्या खाएंगे क्या पिएंगे?
तो ये चीज़ आप सरकार से सवाल कीजिए कि ये लोग जो छोड़ दिए हैं, पब्लिक परेशान हो रही है, इनका कोई व्यवस्था बनाइए।
हाँ, हम्म, तो वही तो कह रहा हूँ, या तो इनके लिए गौशाला बनावें या कुछ भी करें, इसको वहाँ पहुँचाया जाए।
और मोदी जी बोले हैं किसानों का कर्ज माफ़ी, तो कर्ज माफ़ी क्या इलेक्शन के बाद होगा कि इलेक्शन से पहले किया जाता है? तभी तो किसानों का भरोसा जो है उठता जा रहा है ना। वादा कर कर के कोई पूरा करते नहीं। वादे को पूरा करने के लिए पहले किया जाता है। इलेक्शन के पहले कर्जा माफ़ी किसानों को कीजिए। जो छोटे बेचारे किसान ये लॉकडाउन से परेशान हैं दो साल से, तो इनके लिए जो बेचारे लिए हैं, जो भी पचास हज़ार, चालीस हज़ार, लाख तक लिए हैं, तो इनको माफ़ी दिया जाए, पहले ही दिया जाए, इलेक्शन से पहले।
जी।
फिर तो इनका सपोर्ट दिया जाएगा, वरना सपोर्ट कसता ही नहीं है।
मतलब अब जो योजना का लाभ मिलेगा पहले जो सरकार देगी, आप वोट उसी को वोट करेंगे।
हाँ, उसको उस उसी को वोट देंगे, सीधी सी बात है। ना लैटरिन आई है अभी तक, ना आवास आया है। क्यों नहीं आ रहा भाई? ये सरकार इसकी छानबीन,
ये तो आपके ये ग्राम प्रधान की ज़िम्मेदारी है ना ये आप ग्राम प्रधान से बोलेंगे ना।
सरकार सरकार खुद आके देखे ना, अपना मुद्दा वहाँ से भेजे, छानबीन करे। पता नहीं कितने लोग आए, लिख लिख के ले गए, फ़ोन नंबर, खाता नंबर, आज तक कुछ नहीं आया।
कौन आया? ये, ये तो ज़िम्मेदारी ग्राम प्रधान की होती ना कि हमारे ग्राम में किसको परेशानी है।
ओ प्रधान के अलावा भी तो लोग आते हैं, कहते हैं अल्लाह हम लिख दिए लैटरिन आ जाएगी।
कौन आते हैं वहाँ पे?
कहाँ गई लैटरिन?
ऐसा कुछ नहीं है ग्राम प्रधान के जिम्मे है ये पूरा गांव, उनकी ज़िम्मेदारी होती है कि किसको कॉलोनी चाहिए या ये शौचालय चाहिए, ये उनकी ज़िम्मेदारी होती है।
शौचालय सबके लिए है ना, तो क्यों नहीं दिया गया?
हाँ ये तो है। तो ये आप अपने प्रधान जी से मांग कीजिए ना।
तो प्रधान जी क्या करेंगे इसमें?
क्यों नहीं करेंगे? ये आपके वो अध्यक्ष हैं ग्राम सभा के,
क्यों आगे से जब आगे से जब सरकार देगी तभी तो प्रधान देंगे। आगे से सरकार कहती है, केवल देती है नहीं।
सरकार दे नहीं रही है वहाँ से।
कहाँ दे रही है?
सरकार ऊपर से देती है, नीचे वाले ही खा जाते हैं।
अब नीचे वाले खा जा रहे हैं तो सरकार को देखना चाहिए नीचे वाले क्यों खा रहे हैं, कहाँ से खा रहे हैं।
ये सरकार तक जब बात पहुंचेगी तभी ना, ये आपके जरिए हम बात पहुंचाएंगे अब सरकार तक।
ते हाँ, तो इस बात को पहुंचाइए।
हाँ ये बात आपकी हम पहुंचाएंगे।
और इस ग्राम सरावां, आजमगढ़ जिले में ग्राम सरावां का एक व्यक्ति को मारा, सांड ने मार दिया है।